साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग आगामी UPPCS की जो प्रारंभिक परीक्षा होनी है उसके लिए टेस्ट देख रहे हैं और इसी कड़ी में हम लोग जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो पूर्व में परीक्षाएँ कराई गई हैं उन परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों को सॉल्व कर ले रहे हैं, जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज के दिन हम लोग UPPCS 2013 की जो मुख्य परीक्षा थी उसका जो प्रथम प्रश्न पत्र था उस प्रश्न पत्र को यहाँ पर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें पहला प्रश्न है हिस्ट्री से संबंधित, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता था? तो बृहस्पति को। अगला है, युद्ध भूमि में बड़ी संख्या में सैनिकों के मारे जाने अथवा आहत हो जाने के बाद किस भारतीय गण अथवा राज्य की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शस्त्र धारण किया था? तो मशक गण की स्त्रियों ने। देखिए, सिकंदर के आक्रमण के समय अश्वक एक सीमांत गणराज्य था जिसकी राजधानी मशक थी और यहीं की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शस्त्र धारण किया था। आगे बढ़ते हैं। संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख हुआ किसमें? पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में। इसमें कालिदास और भारवी इन दोनों का ही उल्लेख किया गया है। तो देखिए, यह इस लेख की भाषा संस्कृत तथा लिपि दक्षिण ब्राह्मी है और इस लेख की रचना रविकीर्ति ने की थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। तो दो सूचियां दी गई हैं, गुफा, गुप्त मंदिर और कहाँ पे स्थित है इसको हमें बताना है। तो देखिए, आपका ईंट निर्मित मंदिर कहाँ पे है? ये आपका भितर गांव में, ईंट मन ईंट निर्मित मंदिर भितर गांव में। तो तीन से मिलाइए। दशावतार मंदिर आपका देवगढ़ में दो से, शिव मंदिर भोमरा में चार से, विष्णु मंदिर एरण वन में। तो आपका three two four one B option. अगला है, बोरोबुदुर स्तूप कहाँ स्थित है? तो जावा में स्थित है, इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर, और यह एक यूनेस्को द्वारा विश्व मान्यता प्राप्त विश्व विरासत स्थल है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुआ था? तो अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष राष्ट्रकूट। देखिए, राष्ट्रकूट राजा अमोघ वर्ष का जन्म जो है 800 ईस्वी में नर्मदा नदी के किनारे श्री भावन नामक स्थान पर एक सैनिक छावनी में हुआ था और इनके पिता कौन थे? राष्ट्रकूट राजा गोविंद तृतीय थे। अगला है कथन कारण वाला प्रश्न है। कथन है कि बलबन ने अपने शासन को शक्तिशाली बनाया और सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रित कर ली। कारण ये सही है। कारण वह उत्तर पश्चिम सीमा को मंगोल आक्रमण से सुरक्षित करना चाहता था, ये कथन भी सही है। दो के दोनों कथन सही, परंतु व्याख्या नहीं कर रहा है, इसलिए बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। दो सूचियां, रचना और उसके लेखक, इन्हें हमें सुमेलित करना है, कौन सा सही है। देखिए, तबकाते अकबरी, तबकाते अकबरी निजामुद्दीन की है, तीन से मिलाइए। तबकाते नासरी मिनहाजुद्दीन बिन सिराजुद्दीन की है, तो दो से मिला दीजिए। तारीख़ फिरोज फिरोज शाही ये जियाउद्दीन बर्नी की है, चार से मिला दीजिए। तारीख़ यामिनी अल उतबी की है, वन से मिला दीजिए। तो आपका three two four one A option आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किसे द्वितीय राजमहल, द्वितीय ताजमहल कहा जाता है? तो रबिया उद रबिया उद दराउनी का मकबरे को। देखिए, औरंगजेब ने औरंगाबाद में अपनी प्रिय पत्नी रबिया उद-दरौनी के मकबरे का निर्माण सोलह सौ इक्यावन से सोलह सौ इकसठ में कराया था। इसे बीबी का मकबरा भी कहा जाता है। इसकी स्थापत्य कला शैली सुप्रसिद्ध ताजमहल पर आधारित थी, अतः इसे द्वितीय राजमहल ताजमहल भी कहा जाता है। निम्नलिखित चित्रकारों में से किसे जहांगीर के जहांगीर ने नादिर उज जमा की पदवी दी थी? तो अबुल हसन ने। देखिए, इसके समय में के दो काफ़ी प्रसिद्ध चित्रकार थे जिनका नाम था उस्ताद मंसूर और अबुल हसन। उस्ताद मंसूर को जो है नादिर उल असर और अबुल हसन को नादिर उल जमा की उपाधि दी गई थी। उस्ताद मंसूर जो थे, उस्ताद मंसूर ये पक्षी विशेषज्ञ चित्रकार थे, जबकि अबुल हसन को व्यक्ति क्षेत्र में महारत हासिल थी, व्यक्ति चित्र में महारत हासिल थी। आगे दो यहाँ पे सूचियाँ फिर से हैं, इनको सम्मिलित करना है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ये चिश्तिया संप्रदाय से तीन से मिलाइए। शेख अहमद सरहिंदी, शेख अहमद सरहिंदी ये नक्शबंदिया संप्रदाय थे, चार से मिलाइए। दारा शिकोह कादरिया संप्रदाय से संबंधित थे। और शेख शहाबुद्दीन सुहरावर्दी, तो वन से थ्री फोर टू वन अर्थात सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा जाता है? तो अमीर हसन को, अमीर हसन ए देहलवी को उसकी उच्च गजलों के कारण भारत का सादी कहा गया। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभ कराया था, इल्तुतमिश ने इसे पूरा कराया, फिर फिरोज शाह तुगलक ने जब इसमें बिजली गिरने से टूट गया तो इसको फिर से बनवाया और एक मंजिला और बढ़वा दिया, परंतु इसमें गयासुद्दीन तुगलक का योगदान नहीं था। आगे चलते हैं, अष्टप्रधान नाम की मंत्रिपरिषद किसमें थी? तो ये मराठाओं के शासन प्रशासन में थी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने हितोपदेश का फारसी में अनुवाद किया था? तो ताजुल माली ने। अकबर के शासनकाल में हितोपदेश का फारसी भाषा में अनुवाद मुफर्री उल कुतुब के नाम से ताजुल माली द्वारा 1540 ईस्वी के आसपास किया गया था। निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिलों में कौन संगीत के विरुद्ध था? नक्शबंदिया। नक्शबंदी सिलसिले की स्थापना चौदहवीं सदी में ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा था? अमीर खुसरो ने। अबुल हसन यामुन या यामिनी सॉरी यामीनुद्दीन खुसरो, जिसे प्राय अमीर खुसरो के नाम से जाना जाता है, का जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में या छः सौ इक्यावन हिजरी में उत्तर प्रदेश के वर्तमान कासगंज तत्कालीन काशी रामनगर जिले के पटियाली नामक स्थान पर हुआ था। खुसरो ने ही स्वयं को तूतीय हिंद कहा था। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था? तो मुर्शिद कुली खां। मुगल सम्राट फर्रुखसियर द्वारा सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में मुर्शिद कुली खां को बंगाल का गवर्नर या सूबेदार नियुक्त किया गया था। मुर्शिद कुली खां की मृत्यु के पश्चात उसका दामाद शुजाउद्दीन बंगाल का सूबेदार खुद बन गए थे, जिसे तत्कालीन मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला द्वारा मान्यता प्रदान की गई थी, नियुक्त नहीं किया गया था। अतः मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर मुर्शिद कुली खान था।
निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? देखिए, विलियम बेडबर्न की the the great divided, the great divided जो है ये पुस्तक भारत पाकिस्तान विभाजन पर है। ये पुस्तक एच बी हॉटसन के द्वारा लिखी गई है, ना कि विलियम बेडबर्न के द्वारा। जवाहरलाल नेहरू हिंद स्वराज, हिंद स्वराज की जो पुस्तक है ये महात्मा गांधी ने लिखी है। राम मनोहर लोहिया ने the Guiltman of India part India's partition लिखी थी, ये सही है। महात्मा गांधी ने glimpses of the world history, glimpses of the world history Jawaharlal Nehru की है। आगे चलते हैं, दो सूचियां दी गई, इन्हें सुमेलित करना है। तो देखिए, सुभाष चंद्र बोस, हरि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन जो होता है उन्नीस सौ अड़तीस में, वहाँ पर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी इन्होंने, तो इसको आप दो से मिलाइए। वल्लभ भाई पटेल, ये ऑपरेशन पोलो किया था इन्होंने, तीन से मिलाइए। इकबाल उन्नीस सौ तीस का मुस्लिम लीग का अधिवेशन के में ये थे, ये अध्यक्षता की, तो इसको चार से मिलाइए। बटुकेश्वर दत्त सेंट्रल असेंबली में बम फेंका, बम फेंका था भगत सिंह के साथ मिलकर के, तो वन से मिला दीजिए, तो आपका क्या हो जाएगा, two three four one, two three four one, A option सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। निम्नलिखित अधिनियमों में से प्रथम बार किस में किसमें गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पद का पद हेतु प्रावधान किया गया था? रेगुलेटिंग अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर में। देखिए, बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन था? वारेन हेस्टिंग था, ध्यान रखिएगा। पंजाब के पूर्व महाराजा दिलीप सिंह के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है? पहला, तेईस अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को उनका निधन पेरिस में हुआ था, ये सही है। नासिक में उनकी अंत्येष्टि हुई थी? नहीं, इंग्लैंड में हुई थी। उन्होंने कभी भी सिख धर्म को नहीं छोड़ा था? नहीं, उन्होंने ईसाई धर्म को अपना लिया था। वह कभी भी रूस नहीं गए थे, वो रूस गए थे, ठीक है। यहाँ पे पहला वाला सही, बाकी गलत है। Journey through the kingdom of Awadh in the year 1849 to 50 report किसके द्वारा लिखी गई थी? ये रिपोर्ट डब्ल्यू एच स्लीमैन के द्वारा लिखी गई थी। ये एक ब्रिटिश प्रशासक थे जिन्होंने ठगी ठगी प्रथा का अंत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आगे बात करते हैं, पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब पर शासन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन तीन की परिषद का सदस्य नहीं था? तो देखिए, ये जो परिषद थी, लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब पर शासन करने के तीन लोगों की परिषद का गठन किया था, जिसमें सर हेनरी लॉरेंस को अध्यक्ष तथा जॉन लॉरेंस और चार्ल्स ग्रेविल मांसल को सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। तो इस प्रकार से इसमें एच एम एलियट और रॉबर्ट मॉन्टेगोमरी ये शामिल नहीं थे, तो ए और डी दोनों नहीं है। प्रसिद्ध बंगाल के गवर्नर जनरलों में से कौन एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित है? लॉर्ड कॉर्नवालिस। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ नब्बे सत्रह सौ बानवे में। इस युद्ध में कॉर्नवालिस ने स्वयं सेना की बागडोर संभाली थी। इस युद्ध में, में टीपू ने श्री रंगपट्टम की संधि सत्रह सौ बानवे में की थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? देखिए, लॉर्ड एलनबरो के समय में अवध का विलीनीकरण नहीं होता है, सिंध का विलीनीकरण होता है, पहला गलत है। लॉर्ड डलहौजी के समय में अवध का विलीनीकरण हुआ था, तो ये भी गलत हो गया। लॉर्ड वेल्जली चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर था, ये सही है आपका। सर जॉन शोर तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध नहीं, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय लॉर्ड हेस्टिंग था।
आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने कौमी आवाज़ पत्र का पत्र का आरंभ किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने किया था। तो देखिए, ये एक उर्दू अखबार का प्रकाशन इन जो है 1945 में जवाहरलाल नेहरू तथा रफ़ी रफ़ी अहमद किदवई द्वारा लखनऊ से प्रारंभ किया गया था, जिसे उन्नीस सौ सत्तानवे में इस अखबार को बंद कर दिया गया, प्रकाशन बंद हो गया। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? Bhagat Singh an introduction to the Dreamland, ये सही है, ये इन्हीं की पुस्तक है। सुभाष चंद्र बोस की इंडियन स्ट्रगल है, ना कि बंदी जीवन है, जबकि सचिन सन्याल की बंदी जीवन है। भगवती चरण बोरा की मैं अनिश्वरवादी क्यों हुई, ये नहीं है। मैं अनिश्वरवादी क्यों हुई, ये भगत सिंह की है। आगे बढ़ते हैं, 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? एम सी मजुमदार ने की थी। एम सी मजुमदार, अंबिका चरण मजुमदार ने। रविन्द्रनाथ टैगोर के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? प्राचीन उन्होंने प्राचीन भारत और उसकी संस्कृति का गौरव गौरवगान किया, सही है। उन्होंने शिवाजी और गुरु गोविंद सिंह को राष्ट्र का निर्माता के रूप में देखा, ये भी सही है। उन्होंने उनके गीतों में मराठों की बहादुरी का खंडन है, ये भी सही है। परंतु डी वाला जो है, उन्होंने स्वदेशी आंदोलन के आर्थिक पक्ष का समर्थन किया, नहीं विरोध किया था। आगे चलते हैं, गदर पार्टी का पत्र गदर था क्या? एक साप्ताहिक था। गदर पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेरह में हुई थी और इसी समय जो है एक पत्र, साप्ताहिक पत्र गदर प्रकाशित किया गया, जो पहला इसकी जो प्रति थी वो उर्दू में थी। पहले ये साप्ताहिक थी, बाद में मासिक हो जाती है। निम्नलिखित में से साइमन कमीशन का कौन सा एक सदस्य उदारवादी दल का था? तो sir John Simon, sir John Simon जो इसके अध्यक्ष थे वो उदारवादी दल अर्थात लिबरल पार्टी के सदस्य थे, जबकि भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली इस कमीशन में श्रमिक दल के सदस्य के रूप में शामिल हुए थे। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस एक जनपद में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? बलिया में, अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में चित्तू पांडे के नेतृत्व में। इसके अतिरिक्त भारत में जो है बंगाल के मिदनापुर में तामलुका, तामलुक में दिसंबर उन्नीस सौ बयालीस से सितंबर उन्नीस सौ चौवालीस तक, और इसी प्रकार से महाराष्ट्र के सतारा में उन्नीस सौ तिरालीस के मध्य से उन्नीस सौ पैंतालीस तक, यहाँ सबसे लंबी जो है आपकी समानांतर सरकार चली थी। इसके अतिरिक्त उड़ीसा के तलचर में भी कुछ समय तक समानांतर सरकार रही थी। क्वेश्चन थर्टी फोर देखते हैं, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में विश्व, मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन किसके, किससे संबंध है? गांधी की दांडी यात्रा के संबंध में। पाँच अप्रैल को, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को इन्होंने यह भाषण दिया था। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और घटनाओं का कालक्रम का चयन जो है नीचे दिए गए कूट की सहायता से कीजिए। देखिए, गांधी इरविन, गांधी इरविन समझौता जो होता है ये पाँच अप्रैल उन्नीस सौ इकतीस को होता है, और वहीं भगत सिंह को जो फांसी होती है वो कब होती है? इनको फांसी तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को होती है, मतलब इसके बाद ये घटनाक्रम होता है। वहीं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन उन्नीस सौ इकतीस जो है ये आप देखें ये कब होता है? ये छब्बीस से इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकतीस, तो ये इसके बाद भगत सिंह की को फांसी के बाद मिलेगा। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो है ये आपका सितंबर सितंबर उन्नीस सौ इकतीस में होता है। तो ये क्रम जो है सबसे पहले गांधी इरविन समझौता होता है, फिर भगत सिंह को फांसी, फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन, फिर द्वितीय गोल में सम्मेलन। तो one two three four A option सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? इस आंदोलन की तिथि की अवधि 1920 से 1922 तक थी, सही है। एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति इसका लक्ष्य था, ये भी सही है। इसमें बहिष्कार की योजना थी, ये भी सही। एम एम ए जिन्ना ने इस आंदोलन का समर्थन किया था? नहीं, बिल्कुल नहीं किया था, विरोध किया था। D option. Mohammad Ali Jinnah. उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न All India Trade Union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। और यहीं पर इस ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन का जो है, यूनियन कांग्रेस का विभाजन हो गया था। आगे बढ़ते हैं, मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में। अगला है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं। एक सेकंड। आज़ाद हिंद फौज दिवस की तिथि किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये आपका 12 नवंबर 1945 को, 12 नवंबर 1945 को मनाया जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का प्रधान सेनापति कौन था? लॉर्ड वेवल था। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस के समय भारत का प्रधान सेनापति commander in chief Lord Wavell था, जो बाद में वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत के वायसराय और गवर्नर जनरल के रूप में कार्य करता है। भगत सिंह का स्मारक कहाँ स्थित है? तो ये फिरोजपुर में है। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को लाहौर में फांसी के फंदे पर लटका दिया गया और चोरी छुपे उनका अंतिम संस्कार फिरोजपुर जिले में सतलज नदी के तट पर कर दिया गया और यह स्थान जो है यहीं पे इनका स्मारक बनाया गया बाद में। निम्नलिखित में से किसे भारत में साम्यवाद का उच्चतम पुजारी कहा गया है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू को। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान स्वदेशी वस्त्रों के जलाए जाने का विरोध किया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया था। निम्नलिखित समाज सुधारकों में से कौन संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाना जाता है? दयानंद सरस्वती, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, राजा राममोहन राय, ये तीनों के तीनों। तो डी ऑप्शन। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए, नीचे दिए गए कूट के सहायता से उनका सही कालक्रम लिखिए। देखिए खिलाफत आंदोलन, यहाँ पे आप देखें खिलाफत आंदोलन 1919 से 1922, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन जो होता है ये 26 से 30 दिसंबर 1919 को होता है, और रोलट सत्याग्रह 6 अप्रैल 1919। तो इसमें देखिए सबसे पहले रोलट सत्याग्रह होगा, फिर आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन होगा, नहीं नहीं रोल रोलट सत्याग्रह होगा, फिर जलियांवाला हत्याकांड होगा, फिर आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन होगा, फिर खिलाफत आंदोलन। तो four three two one four, एक सेकेंड, पहले इसमें क्या होगा? पहले आपका रोलट सत्याग्रह होगा, फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड हो जाता है, दो। फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन होगा, फिर खिलाफत आंदोलन होगा ना। तो four two three one A option. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित प्रांतों में से किस प्रांत के सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी के दांडी कूच में सर्वाधिक थी? गुजरात के। यहाँ के कुल अठहत्तर में से इकतीस लोग यहाँ से थे, गुजरात से। अगला है बापू माई मदर शीर्षक संस्करण किसने लिखा था? मनु बहन, मनु बहन ने। ये पटेल जी की पुत्री थी। हिंदू स्वराज महात्मा गांधी द्वारा लिखी गई थी किसमें? गुजराती में लिखी गई थी वर्ष 1909 में, जब ये इंग्लैंड से साउथ अफ्रीका लौट रहे थे। निम्नलिखित पत्रकारों में से कौन महात्मा गांधी के जीवनीकार रहे हैं? लुई फिशर, लुई फिशर रहे हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशनों में किस एक की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने सर्वप्रथम की थी? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस की। आगे भूगोल के प्रश्नों को देखें तो निम्न भारतीय राज्यों में से कौन रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो देखिए ये कर्नाटक के दूसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश आता है। निम्न में से कौन एक मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है? तो देखिए गौरीकुंडा, गौरीकुंड, रामवाड़ा, गुप्तकाशी ये मंदाकिनी किनारे, परंतु गोविंद घाट जो है, गोविंद घाट ये अलकनंदा और लक्ष्मण गंगा नदी के किनारे स्थित है। राजस्थान का लगभग एकाधिकार है किसमें? जस्ता उत्पादन में। किशन गंगा एक सहायक नदी है किसकी? झेलम की सहायक नदी है, झेलम की। और किशन किशन गंगा पर किशन गंगा नदी परियोजना भी इसके अतिरिक्त झेलम नदी पर उरी और मेघना परियोजना भी कार्य कर रही हैं। दो सूचियां तेल शोधक कारखाना और राज्य, इन्हें सुमिलित करना। देखिए तटिया तटिपाका ये तेल कारखाना जो है आपका आंध्र प्रदेश का है, तो तीन से मिलाइए। कोयली जो है, कोयली गुजरात का है, तो वन से मिला दीजिए। नागपट्टिनम तमिलनाडु का, दो से नुमालीगढ़ असम, चार से मिला दीजिए। तो ये हो जाएगा three one two four B option. अगला है मटर की पत्तीविहीन जाति कौन सी है? तो ये है अर्पणा, अर्पणा। बरानी द्वीप किस फसल की द्वीप है? बरानी द्वीप जो है ये धान की फसल है। इसके अतिरिक्त नरेंद्र शंकर, नरेंद्र सुस्का सम्राट, लालमती इत्यादि धान की प्रजातियां हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखते हैं। बहार एक प्रसिद्ध प्रजाति है किसकी? अरहर की। अरहर की प्रसिद्ध प्रजाति है। अरहर की अन्य प्रजातियों में अमर, आज़ाद, मालवी चमत्कार, मालवी विकास, पारस इत्यादि हैं। भारत में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो मध्य प्रदेश है। दूसरे नंबर पर राजस्थान, तीसरे पे महाराष्ट्र आता है। भारत में सर्वाधिक गन्ना पैदा करने वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। जो आर्थिक समीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस है उसके आंकड़ों के अनुसार देखें गन्ना उत्पादन में शीर्ष पे उत्तर प्रदेश नंबर एक पे, महाराष्ट्र दूसरे पे है और कर्नाटक तीसरे पे है। आगे बढ़ते हैं, विश्व में धान उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? तो दूसरा है, ठीक है, कौन सा है? दूसरा है। पहले पे आपका चाइना है। दलहनी फसलों में संतुलित खाद का अनुपात एन पी के कितना होता है? तो एक अनुपात दो अनुपात दो। देखिए फलीदार अथवा दलहनी फसलों में संतुलित उर्वरक का अनुपात एन पी के जो है जीरो अनुपाते जीरो अनुपाते एक अनुपाते एक भी हो सकता है, एक अनुपाते दो अनुपाते दो भी हो सकता है और एक अनुपाते दो अनुपाते तीन भी हो सकता है।
आगे बढ़ते हैं, विश्व के फल उत्पादन में भारत का योगदान कितना है? तो वर्तमान में यदि देखेंगे 2016 का जो आंकड़ा है हॉर्टिकल्चरल स्टैटिक्स ने एट ए ग्लांस 2018 के अनुसार भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा फल उत्पादक देश है, जिसकी हिस्सेदारी दस दशमलव चार नौ परसेंट है, दस दशमलव चार नौ। पूसा बोल्ड एक प्रजाति है किसकी? तो सरसों की। इसके अतिरिक्त पूसा जय किसान और पूर्णा इसकी मुख्य प्रजातियां हैं। संकर धान की खेती सर्वाधिक कहाँ होती है? चीन में, लोकप्रिय चीन में है। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान in National Institute of Agriculture Marketing N I A M Jaipur में स्थित है। जेली बनाने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त है? तो वो है आपका अमरूद। क्यों? क्योंकि देखिए पपीते में पपाइन नामक तत्व पाया जाता है जो जिलेटिन को सेट नहीं होने देता है, अतः यह जेली बनाने हेतु श्रेष्ठ फल नहीं है। वहीं आम और कैथे में, कैथ में पेक्टिन की उपस्थिति क्रमशः कच्चे और पूर्णतया परिपक्व होने पर निर्भर करती है, जबकि अमरूद में पेक्टिन की उपस्थिति के लिए शर्त अनिवार्य नहीं है, अतः अमरूद जेली बनाने के लिए उपयुक्त फल है। निम्नलिखित में से कौन कृषि क्रांति के संदर्भ में सही सुमेलित नहीं है? देखिए सफ़ेद दूध, सफ़ेद जो क्रांति है दूध संबंधित है, सुनहरा उद्यान, उद्यान से, हरा अनाज से, परंतु नीला जो है मुर्गी पालन नहीं मत्स्य से संबंधित है। मत्स्य मछली। किस राज्य में केले का अधिकतम उत्पादन होता है? तो देखिए यदि वर्तमान में देखें तो वर्तमान आंकड़ों के अनुसार आंध्र प्रदेश नंबर एक पर है, फिर गुजरात दूसरे पे है, महाराष्ट्र तीसरे पे है और तमिलनाडु चौथे पे है। तो आगे चलते हैं विश्व के भूगोल के बारे में देखें तो कौन सा सुमेलित नहीं ये बताना है, स्थान है और किस लिए प्रसिद्ध है। क्लीवलैंड लोहा इस्पात के लिए, डेट्राइट मोटर गाड़ी के लिए, मेसाबी रेंज कोयला क्षेत्र के लिए। मेसाबी रेंज जो है ये आपका कोयले के लिए नहीं बल्कि लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। मेसाबी रेंज उत्तर पूर्वी मिनीसोटा प्रांत संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है और फिलाडेल्फिया पोत निर्माण के लिए। निम्नलिखित में से किसे स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है? सैन फ्रांसिस्को को, अमेरिका के साउथ अमे-, सॉरी संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को को। निम्नलिखित में से किसे विश्व का चीनी कटोरा कहा जाता है? क्यूबा को। निम्नलिखित में से कौन एक भू आबद्ध देश नहीं है? तो देखिए इसमें आपका किर्गिस्तान और अजरबैजान तो बिल्कुल नहीं है। एक सेकंड, कौन सा भू आबद्ध देश नहीं है? किर्गिस्तान और तजाकिस्तान तो हैं भू आबद्ध देश, परंतु उज्बेकिस्तान और अजरबैजान की बात करें तो उज्बेकिस्तान को देखेंगे तो उज्बेकिस्तान की सीमा जो है वो कैस्पियन सी से लगती है, कैस्पियन सी से लगती है, जबकि एक सेकंड, नहीं नहीं, उज्बेकिस्तान की जो, उज्बेकिस्तान की जो सीमा है वो किससे लगती है? वो अरल सी से लगती है। उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के मध्य में अरल सी है, वो उससे लगती है। और अजरबैजान की सीमा जो है वो आपका कैस्पियन सागर से लगती है। तो इस प्रकार यहाँ पे अजरबैजान को ही माना गया है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस एक महाद्वीप में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में मैदानी भाग का सर्व प्रतिशत सर्वाधिक है? तो यूरोप में। देखिए आपका जो यूरोप और दक्षिण अमेरिका दोनों ही महाद्वीपों में अधिक मात्रा में मैदानी भाग का विस्तार है, परंतु परसेंटेज के दृष्टिकोण से देखेंगे तो यूरोप में मैदानी भाग का प्रतिशत अधिक है। अगला, स्थानीय वायु का नाम और संबंधित देश। सिराको ये फ्रांस संबंधित नहीं है, ये आपका लीबिया के पठारों में ये उठता है, जबकि बोरा इटली में, ब्लिजार्ड कनाडा ये सही है। तो पहला वाला सही नहीं है। ये सिराको एक भूमध्य सागरीय पवन है जिसका उद्गम सहारा रेगिस्तान में होता है। सिराको पवन द्वारा लीबिया से उठाए गए धूल कण को Malta, Italy, Croatia, Montenegro, Albania और ग्रीस तक पहुंचाया जाता है। निम्नलिखित में से प्रति एकड़ कपास उत्पादन उच्चतम है कहाँ की? तो जो नए आंकड़े हैं उसके अनुसार चाइना की। निम्नलिखित देशों में से कौन एक चिकन एक मात्र चुकंदर से चीनी तैयार करता है? तो वो है यूक्रेन। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संघ की रिपोर्ट 2010 के अनुसार, तो ये उस समय की रिपोर्ट छोड़ दीजिए। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित देशों में से कौन मक्का उत्पादन में विश्व में द्वितीय स्थान पर? तो मक्का उत्पादन में चीन दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरे पे चीन है, तीसरे पे ब्राजील है। आगे बढ़ते हैं, अगला है, दो सूचियां हैं, कोयला क्षेत्र और उनकी अवस्थित। देखिए कुजबास, यहाँ पे आप देख लीजिए सीधे से, कुजबास रूसिया रशिया में, रेड बेसिन चीन में, ब्रिस्टल यूनाइटेड किंगडम में, न्यू साउथ वेल्स ऑस्ट्रेलिया में है। तो यहाँ पर आप फिर से देखिए, कुजबास आपका कहाँ पे? रूस में, रेड बेसिन जो है ये चीन में है, ब्रिस्टल जो है ब्रिस्टल यूनाइटेड किंगडम में, न्यू साउथ वेल्स जो है वो ऑस्ट्रेलिया में। तो two four one three B option. आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? रूर औद्योगिक प्रदेश जर्मनी में सही है, फ्लैंडर्स औद्योगिक प्रदेश बेल्जियम फ्रांस सही है, स्कॉटलैंड औद्योगिक क्षेत्र स्वीडन नहीं है, स्कॉटलैंड औद्योगिक क्षेत्र जो है यूके में है, ना कि स्कॉटलैंड, तो ये वाला सही नहीं है। न्यू इंग्लैंड औद्योगिक क्षेत्र यूएसए में है। आगे चलते हैं, इन्वायरमेंट संबंधित क्वेश्चन को देखें। भारत का राष्ट्रीय सामुद्रिक पार्क स्थित है कहाँ पर? तो ये कच्छ में स्थित है। देखिए भारत के प्रथम राष्ट्रीय सामुद्रिक पार्क की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी में गुजरात के जामनगर जिले के कच्छ की घाटी खाड़ी में की गई थी। हरियाली योजना संबंधित किस जल प्रबंधन से इसे 27 जनवरी 2003 को प्रारंभ किया गया था। ये जल संग्रहण संबंधित विकास योजना है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं? जैवमंडल आगर और कहाँ स्थित? मानस मेघालय में नहीं, असम में, तो ये वाला सुमेलित नहीं है। नंदा देवी उत्तराखंड, कंचनजंगा सिक्किम, अगस्त्यमलाई केरल। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया था? तो वाल्टर जी रोशन ने, वाल्टर जी रोशन। निम्नलिखित में से किसने तिब्बत पठार के ऊपर वर्ष 2005 में ओजोन आभा मंडल, ओजोन हेलो का पता लगाया था? जी डब्ल्यू केंट मूर ने, जी डब्ल्यू केंट मूर के नेतृत्व में अनुसंधानकर्ताओं ने।
वैज्ञानिकों की निम्न टीमों में से किसने सर्वप्रथम अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन क्षेत्र का पता लगाया था? तो ब्रिटिश टीम ने उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पचासी में टोटल ओजोन मैपिंग स्पेक्ट्रोमीटर की मदद से। निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है? एक यंत्रीय विधि नहीं है। देखिए, vac filter, cyclone collector, cyclone separator ये है, परंतु साइक्लोन डिवाइडर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण से संबंधित, वायु प्रदूषण संबंधित नहीं है? देखिए, स्मॉग, अम्ल वर्षा, एस्बेस्टोसिस ये संबंधित, परंतु इट्रोफिकेशन संबंधित नहीं है। आगे चलते हैं। पेड़ पौधों एवं जंतुओं की सर्वाधिक विविधता विविधता विशेषता कहाँ की? उष्णकटिबंधीय आर्द्रवन की। एक सेकंड, अब जनसंख्या से संबंधित प्रश्नों को देखें। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में 14 वर्ष से कम आयु के वालों की संख्या आबादी, सकल आबादी का लगभग कितने प्रतिशत है? प्रतिशत है तो 29। देखिए, ऐसे देखा जाए एग्जैक्ट डेटा जो है वो अट्ठाईस दशमलव छः सात परसेंट है, twenty eight point six seven percent, इसे ट्वेंटी नाइन परसेंट माना जा सकता है। नाइन्टी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय घनत्व सर्वाधिक है? तो पश्चिम बंगाल में। देखिए यहाँ पे आंकड़े दिए गए हैं, पश्चिम बंगाल पाँच हज़ार छः सौ तिरासी, फिर दूसरे नंबर पे आपका महाराष्ट्र आएगा पाँच हज़ार पाँच सौ चौरानवे, फिर तीसरे पे आपका आएगा तमिलनाडु दो हज़ार पाँच सौ इकसठ और फिर गोवा आएगा ग्यारह सौ पैंतीस। ये इन चारों के आंकड़े हैं। बीसवीं सदी के अंतिम दो दशकों उन्नीस सौ इक्यासी दो हज़ार एक में उच्चतम न्यायालय उच्चतम जनसंख्या वृद्धि प्रतिशत परिवर्तन अंकित की गई किसमें? तो नागालैंड में। देखिए उन्नीस सौ इक्यासी से इक्यानवे में इनका जो परसेंटेज था छप्पन दशमलव आठ परसेंट वृद्धि दर थी, फिर इक्यानवे से दो हज़ार एक में sixty four point five three percent और फिर इसके बाद लगातार ही घटता है और माइनस में चला जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में 10 लाख ही नगरों की संख्या कितनी है? 53 है। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, राज्य कौन सा? हरियाणा है, जहाँ पे 879 है, जबकि सिक्किम में 890 है, पंजाब में 800, पंजाब जम्मू कश्मीर में आठ सौ नवासी है। अगला है, भारत के भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसका जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान है? 2011 की जनसंख्या के आंकड़ों के अनुसार। देखिए सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल में कौन सा है? राजस्थान। दूसरे पे, दूसरे पे आपका कौन सा आता है? मध्य प्रदेश आता है। तीसरे पे महाराष्ट्र आता है, चौथे पे यूपी आता है। तो यहाँ पे देखें क्षेत्रफल के अनुसार तीसरे पे आएगा और जनसंख्या के मामले में दूसरे पे आता है महाराष्ट्र, डी ऑप्शन। राज्य विशेष के प्रश्नों को देखें तो आई आई बी आर, इसको थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान जिसे शॉर्ट में आई आई बी आर कहते हैं, ये वाराणसी में है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान आई I P R Kanpur में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान आई I S R Lucknow में है। भारतीय बागवानी अनुसंधान आई I H R Bengaluru में है। तो इस तरह से सुमेलित कर देंगे तो three one four two D option. आगे बढ़ते हैं।
98 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल कहाँ स्थापित की गई थी? प्रतापपुर में, देवरिया जिले के प्रतापपुर में, उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले के प्रतापपुर में। हिंडाल्को स्थित है कहाँ पे? रेणुकूट में। उत्तर प्रदेश के रेणुकूट में स्थित आदित्य बिरला समूह की कंपनी हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण इसकी शक्ति के स्रोत से निकटता है। उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम स्थापित है कहाँ पे? कानपुर में स्थापित है। देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1960 में की गई थी, 1960 में उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय के रूप में। और इसका उदाहरण पंतनगर उत्तराखंड, तत्कालीन उत्तर प्रदेश में था, ये में किया गया था। बाद में इसका नाम गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कर दिया गया। ग्रामीण विकास के लिए पायलट परियोजना का प्रारंभ किया गया, कब किया गया? 1948 में। ग्रामीण विकास के लिए पायलट प्रोजेक्ट इटावा पायलट परियोजना का प्रारंभ सितंबर 1948 में महोबा गांव, इटावा 17 किलोमीटर दूर यहाँ पर हुआ था। और इस योजना को प्रारंभ करने का श्रेय अमेरिकी सैन्य अधिकारी अल्बर्ट मेयर को दिया जाता है। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो बरेली, बरेली के इज्जत नगर में स्थित है और इसकी स्थापना उन अठारह सौ नवासी में हुई थी। भारत में गेहूँ उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है? तो वर्तमान के आंकड़े देखें तो लगभग तीस दशमलव दो नौ परसेंट है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो ये लखनऊ में स्थित है। उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश गन्ने के समर्थन मूल्य, ये छोड़ दीजिए, करंट का क्वेश्चन है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो इन चारों में जो है आपका वाराणसी सबसे छोटा है, सबसे बड़ा इसमें इलाहाबाद है, दूसरे नंबर पे आपका जौनपुर आएगा, फिर आपका गाजीपुर आएगा, फिर वाराणसी आएगा। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य क्या है? तो धोबिया, राई, सायरा, ये सभी के सभी यहाँ के मुख्य लोक नृत्य हैं। धोबिया राग जो है नृत्य, नृत्य जो है ये प्रदेश की धोबी जाति के द्वारा की जाने वाला नृत्य है, जबकि राई नृत्य बुंदेलखंड की महिलाओं द्वारा कृष्ण जन्माष्टमी पर किया जाने वाला मयूर नृत्य है, जबकि सायरा नृत्य बुंदेलखंडी किसानों द्वारा फसल काटने की खुशी में किया जाता है। अगला 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग कितना परसेंट है? 48% है, 48%। भारत उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा घोषित किया गया था कब? उन्नीस सौ नवासी में, 1989 में किया गया था। अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था, जबकि उन्नीस सौ नवासी में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने अल्पसंख्यकों की भावनाओं को समादर करते हुए उत्तर प्रदेश राजभाषा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी पारित करके उर्दू को द्वितीय राजभाषा घोषित किया था। और उर्दू उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी, उन्नीस सौ बहत्तर में, मतलब उससे पहले कर ली गई थी। आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? तो ये अंतिम आंकड़ों के अनुसार कितनी है? सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट, सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट ये आपका अनंतिम आंकड़े दिए गए हैं, वर्तमान में सेवेंटी सेवन पॉइंट थ्री है। मार्च इकतीस, इकतीस मार्च दो हज़ार तेरह को उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी थी? तो देखिए उस समय तो चार थी, परंतु वर्तमान में देखें तो वर्तमान में कुल छः केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं। चार केंद्रीय विश्वविद्यालय में अलीगढ़ मुस्लिम विद्यालय, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ में, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में, इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज, ये चार हो गए। इसके अतिरिक्त केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय झांसी में है और राजीव गांधी राष्ट्रीय विमान विश्वविद्यालय रायबरेली में है। तो ये छः हो गए। निम्नलिखित उत्तर प्रदेश निम्नलिखित उत्तर प्रदेश के जनपदों में भोक्सा जनजाति कहाँ पाई जाती है? बिजनौर और आगरा में। बिजनौर और आगरा में। निम्नलिखित में से किस शहर में जैव प्रौद्योगिकी पार्क अवस्थित है? लखनऊ में अवस्थित। कहाँ पे है? लखनऊ में है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश की फसल गहनता कितनी है? तो दो हज़ार बारह तेरह के आंकड़ों के अनुसार one fifty five, one fifty five point eight nine percent, मतलब एक सौ साठ, लगभग एक सौ साठ परसेंट हो गया। उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालय की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में देखेंगे छः हैं। देखिए कौन कौन सी हैं। Narendra university of agriculture and technology Ayodhya में है, राज्य विश्वविद्यालय। Vallabh Bhai Patel university of agriculture and technology Meerut में है, राज्य विश्वविद्यालय है। Chandrashekhar Azad university of agriculture and technology Kanpur राज्य विश्वविद्यालय है। Sam Higginbottom Bottom institute of agriculture and technology and sciences deemed विश्वविद्यालय है। रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय झांसी केंद्रीय विश्वविद्यालय संबंधित है और Banda university of agriculture and technology Banda यह राज्य विश्वविद्यालय है। भारतीय शाक भाजी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये बनारस में स्थित है, Indian institute of vegetable research. अब यहाँ करंट के क्वेश्चनों को हम लोग को नहीं देखना है। अब आते हैं थोड़ा सा जो विविध के क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसमें नेचुरल हिस्ट्री का राष्ट्रीय संग्रहालय नहीं है? देखिए इसका राष्ट्रीय संग्रहालय आपका हैदराबाद में नहीं है। नेचुरल हिस्ट्री के राष्ट्रीय संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में की गई थी दिल्ली में। इसके बाद क्षेत्रीय नेचुरल हिस्ट्री संग्रहालय की स्थापना तीन जगह की गई। कहाँ कहाँ? दक्षिणी क्षेत्र में आपका मैसूर आ जाता है, मध्य क्षेत्र में आपका भोपाल आ जाता है और पूर्वी क्षेत्र में भुवनेश्वर आ जाता है। इसके अतिरिक्त दो और क्षेत्रीय संग्रहालयों की स्थापना सवाई माधोपुर पश्चिमी क्षेत्र और गंगटोक उत्तर पूर्वी क्षेत्र में की जा रही है। अगला है निम्नलिखित राज्यों के निर्माण का सही और वही क्रम क्या है? देखिए हरियाणा का निर्माण उन्नीस सौ छाछठ में, महाराष्ट्र का उन्नीस सौ साठ में और राजस्थान का उन्नीस सौ छप्पन में। तो राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा, सी ऑप्शन। अगला है दो सूचियां दी गई, इन्हें सुमित करना, फसलों के परियोजना निदेशालय और कहाँ पर स्थित है। तो यहाँ पे व्याख्या हम पढ़ लेते हैं। देखिए directorate of rice research D R R, तो चावल अनुसंधान निदेशालय ये हैदराबाद में है। वहीं डायरेक्टरेट ऑफ व्हीट रिसर्च गेहूं अनुसंधान अनुसंधान निदेशालय या डी डब्ल्यू आर ये करनाल में है। Directorate of maize research D M R मक्का अनुसंधान निदेशालय नई दिल्ली में है।
Doctorate of pulses research DPR दाल अनुसंधान निदेशालय कानपुर में है। निम्नलिखित में से कौन सी आम की किस्म दशहरी और नीलम के क्रॉस से विकसित की गई है? आम्रपाली। राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान bureau, national bureau of plant genetic resources N B P G R कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। अगला राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान, राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान ये कहाँ पे है? तो ये आपका, एक सेकेंड, ये आपका करनाल में है, हरियाणा के करनाल में। इसे वर्ष उन्नीस सौ नवासी में डीम्ड विश्वविद्यालय दर्जा प्रदान किया गया था। आगे दो सूचियां हैं, संस्थान और राज्य का, मतलब स्थान का मिलान करना है, तो इसको आप थोड़ा सा व्याख्या में देखिए। जो सी एस एस आर आई है, C S S R I, इसका फुल फॉर्म है central soil salinity research institute, Hindi में केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, ये करनाल में है हरियाणा के। और वहीं दूसरा जो है आपका सी टी सी आर आई, इसका फुल फॉर्म है central tuber crops research institute या केंद्रीय कंद फसल अनुसंधान रिसर्च अनुसंधान संस्थान, ये त्रिवेंद्रम के तिरुवनंतपुरम में है। और तीसरा I R I R R I, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, इंग्लिश में इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये मनीला में है, फिलीपींस की राजधानी मनीला में। और वहीं central arid zone research institute C A Z R I, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है। आगे बात करते हैं जारवा जनजाति के लोग जो हाल ही में उस समय चर्चा में थे, कहाँ के निवासी हैं, ये कई बार पूछा जाता है, तो ये अंडमान निकोबार की निवासी हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।